मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि गृहस्थ आश्रम की अगर हम बात करें, आज के समय में लोग चाहते हैं कि गृहस्थ आश्रम में रहते हुए निर्वाण पथ की ओर आगमन करें, क्या संभव है ये?
बिल्कुल बिल्कुल संभव है, क्योंकि आश्रम से कोई फर्क नहीं पड़ता है। आश्रम गृहस्थ है या ब्रह्मचारी है, सन्यासी है, उससे फर्क नहीं पड़ता है।
जी।
आपके व्यवस्था, जीवन शैली क्या है, उससे प्रभाव पड़ता है।
जी।
हाँ, संन्यास लेकर के भी आपकी जीवन शैली नहीं है तो आपको संन्यास का कोई लाभ नहीं मिलेगा।
जी।
जी।
आपको कर्म का फल मिलना है, कहीं भी रहो, कैसे भी रहो।
बिल्कुल।
जी।
एक हो गया। दूसरा ये हो गया कि आप गृहस्थ में रहकर निर्वाण की ओर जाना है आपको, तो प्रत्येक आश्रम में, प्रत्येक धर्म में आप निर्वाण की ओर ही जा रहे हैं।
जी। जी।
हाँ, जा तो आप उसी ओर रहे हैं, चाहे आप जितनी उम्र रहो, कभी भी मृत्यु आ जाए, मरण आ जाए, आप उसी तरफ जा रहे हैं।
अच्छा। जी। हम्म।
पर बस यह है कि आपकी जो कर्म शैली है, जीवन शैली है, वो निर्वाणिक नहीं है।
जी।
अब वो आपको मृत्यु की ओर ले जा रही है।
जी।
और मृत्यु का दूसरा नाम निर्वाण है।
बिल्कुल।
हम्म।
जब कोई महापुरुष जाते हैं तब हम, हम उनको निर्वाण के रूप में देखते हैं, क्योंकि हमें विश्वास होता है कि वो भगवान के यहाँ गए होंगे, मुक्त हो गए, वो महापुरुष थे।
निर्वाण कहते हैं। जी। जी।
तो जीवन प्रत्येक मानव का महापुरुषों के जैसा ही है, उसमें कोई भी उन्नीस बीस नहीं चाहिए।
जी।
जिनको हम महापुरुष कहते हैं, प्रत्येक मानव की वही शैली है जीने की।
जी।
उन्होंने उस शैली को जिया, इसलिए वो अलग दिख रहे हैं, इसलिए उनके पीछे महापुरुष नाम लग गया।
जी।
पर जीवन की शैली वही मेरी भी है और आपकी भी वही है,
जी।
बिल्कुल।
पर हम वो जी नहीं रहे, इसलिए हम तुच्छ मुच्छ में गिने जाते हैं, क्योंकि हमारी शैली वैसी है।
जी।
जी।
तो हमारा निर्माण जो है संभव नहीं है।
जी।
मर जाएंगे, फिर पैदा हो जाएंगे, फिर कोशिश करेंगे।
जी।
तो grahast आश्रम में रह करके आदमी को निर्वाण की ओर जाने का अधिक चांस है,
जी, जी। मान जी, जी।
क्योंकि एक इसको पूरा कर दें,
जी।
जी।
गृहस्थ में क्या है, बहुत सारे दरवाजे खुले निर्वाण के।
हाँ।
गृहस्थ में आप सेवा करके जा सकते हैं, अपने परिवार को अच्छी तरह पोषण करके भी आप निर्वाण की ओर जा सकते हैं।
बिल्कुल।
आपने परिवार में एक व्यक्ति का भी कल्याण कर दिया, निर्माण कर दिया, उसे अच्छा बना दिया, तो आप भी उसकी तरफ फिर भी जा रहे हैं निर्वाण की ओर।
बिल्कुल।
तो दान गृहस्थ में होता है, पूजा गृहस्थ में होती है, साधु संतों का आगमन गृहस्थ में होता है, और साधु संत महात्मा वीर योद्धाओं का जन्म गृहस्थ में होता है। सन्यासी तो जन्म किसी को दे नहीं सकता, सन्यासी जन्म दे भी देगा तो sanskar का देगा, विचारों का देगा, किसी को विचारों से महान बनाने की कोशिश कर सकता है,
बिल्कुल।
जी।
पर अपने शरीर से निर्माण करने का कार्य गृहस्थ का है।
हुँ। जी, जी।
इसलिए गृहस्थ आश्रम को भी उतना महत्व दिया गया है, क्योंकि गृहस्थ का काम है अच्छी संतान का निर्माण करना।
जी, जी, जी।
अगर हम पौधा नर्सरी अच्छी क्वालिटी की तैयार करते हैं तो उसको इतनी ही क्वालिटी का खेत और मिट्टी पानी दोबारा होना चाहिए लगाने के लिए।
जी।
बिल्कुल।
वो दूसरा आश्रम हो गया। तो दूसरा आश्रम में अगर जाएंगे तो पहले नर्सरी का आश्रम जो गृहस्थ है वह उत्तम क्वालिटी का होना चाहिए।
जी।
जी।
तो उसके लिए हमारा पहला आश्रम सभी का एक ही है, ब्रह्मचर्य आश्रम।
हुँ, हुँ।
ब्रह्मचर्य आश्रम को जो उत्तम कला से जी लेता है उसका grahast aashram उत्तम ही होता है।
इसीलिए हमारे सनातन धर्म में बचपन में यानी कि पहली अवस्था में ही आदमी को व्यायाम करना सिखाते हैं, ध्यान करना सिखाते हैं, या जो अभी जनेऊ या जो भी धर्म का अपना अपना चिन्ह है वो दान करते हैं बच्चों को,
जी।
जी।
वो सिखाते हैं सबसे पहले, खाना पीना बोलना चालना सिखाते हैं।
जी।
क्यों सिखाते हैं? क्योंकि भविष्य में उन्हीं से ही आदमी का निर्माण होना है।
बिल्कुल।
हाँ, तो इसीलिए हमारे यहाँ परंपरा पहले से रही है कि आप पाँच वर्ष की आयु में, छह वर्ष की आयु में पाठशाला में जाइए, वहाँ गुरु की शरण में रहिए, वहाँ पे आप ये चिन्हों को, धर्मों को निभाइए और वहाँ पर आप समस्त कलाओं में निपुण होकर के फिर बाहर आइए और फिर गृहस्थ में जाइए, समाज की सेवा कीजिए, गृहस्थ का कार्य पूरा हो जाए फिर आप वानप्रस्थ में जाइए, वानप्रस्थ में जाकर पुनः तैयारी कीजिए अपनी बॉडी की, फिर से बॉडी को तैयार करो, फिर संन्यास लो।
जी। जी। जी, जी। जी, अच्छा, अच्छा।
हाँ, तो रिपीटिशन है।
जी।
हाँ।
एक बार बॉडी मन बुद्धि आपने जो तैयार किया था वो गृहस्थ में खत्म हो गया मान लीजिए,
जी, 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 जी। हाँ, बिल्कुल। जी।
हुँ।
उसके बाद वानप्रस्थ का काम यही है।
बहुत सुंदर।
हाँ, वानप्रस्थ का काम है वन में जाइए और फिर से अपने आप को रेडी कीजिए, क्योंकि अब आपको बुढ़ापे में जाना है, बुढ़ापा अंतिम अवस्था है।
जी। बिल्कुल। जी।
जी।
तो जैसे बचपन में हम जवानी के लिए तैयारी करते हैं, तो जवानी हमारी खत्म हो गई, अब अब बुढ़ापा आया, तो हमें अब बुढ़ापे में बीच की जो अवस्था वानप्रस्थ की है उसमें हमें बुढ़ापे की तैयारी करनी चाहिए, बल तैयार करना चाहिए, बुद्धि तैयार करनी चाहिए, उससे हमारा निर्माण होता है।
हुँ, हुँ। जी। हुँ, हुँ। जी।
इसीलिए हमारा अंतिम आश्रम है संन्यास आश्रम।
वाह जी, बहुत सुंदर आपने बात बताई क्योंकि ना धर्म को लेकर ना लोग जागरूक नहीं है पूरी तरीके से।